हेलो स्टूडेंट, जय श्री महाकाल। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जो भी लोग बहुत सालों से SSC CGL की प्रेपरेशन कर रहे थे, उनके लिए बहुत ही अच्छे पोस्ट पर और बहुत ही शानदार नंबर ऑफ वैकेंसी आ चुकी है। यानी कि टोटल अगर मैं बात करूं SSC CGL की पोस्ट, तो हर बार की तुलना में इस बार जो पोस्ट है वो आई है सत्रह हज़ार सात सौ सत्ताईस, यानी कि आज तक का रिकॉर्ड है कि इतनी भारी वैकेंसियां कभी भी एसएससी में नहीं आई है। बामुश्किल ये वैकेंसी या तो सात हज़ार या आठ हज़ार तक होती थी, लेकिन 2022 में ये वैकेंसियों की संख्या थी सैंतीस हज़ार, जिसमें से आधी पोस्ट तो पोस्ट ऑफिस वालों की थी। लेकिन इस बार जो वैकेंसी आई है SSC CGL की, वो बहुत ही शानदार पोस्ट पर है और उसी के साथ आपकी पोस्ट वैकेंसी का नंबर है सत्रह हज़ार सात सौ सत्ताईस। सबसे शानदार जॉब है और सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि लड़कियों के लिए जो बिल्कुल सेफेस्ट और रेपुटेटेड जॉब है वो एसएससी की तरफ से आती है, क्योंकि लड़कियों का ये रहता है कि हम कौन सी जॉब की तैयारी करें, कौन सी पोस्ट पर हमारे लिए सही होगा। तो एसएससी आपके लिए बहुत ही अच्छी पोस्ट रह सकती है। तो आप सभी के लिए खुशखबरी तो आई गई है। इसी के साथ आज का जो वीडियो सेशन रहने वाला है उसका टॉपिक है Assistant Officer। ये जो सत्रह हज़ार सात सौ वैकेंसी आई है, सात सौ सत्ताईस, ये वेरियस पोस्ट पर है। तो इसी की एक पोस्ट है Assistant Officer, जिसकी फर्स्ट मंथ सैलरी स्लिप हम आपके सामने लेकर आए हैं पूरी डिटेल से। इसमें मैं आपको हर एक स्टेप समझाते हुए आपके अलाउंसेज, आपके डिडक्शन और साथ के साथ में नेट सैलरी बताते हुए इस वीडियो को पूरा करूंगी। तो आप सभी जो भी इस वीडियो पर देख रहे हैं, जो भी हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं, वो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि SSC CGL की Assistant Officer के साथ में जितनी भी पोस्ट है, भले ही वो इंस्पेक्टर हो, सब इंस्पेक्टर हो या फिर स्टैटिक डिपार्टमेंट हो या जेएसए की हो, उन सभी की सैलरी स्लिप आपके सामने हम लेकर आए हैं। तो चैनल की प्लेलिस्ट पर SSC CGL की सारी पोस्ट की सैलरी स्लिप आपको मिल जाएंगी। इसीलिए जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो सेशन। अगर मैं बात करूं ग्रेड पे, तो ये होगी छियालीस सौ ग्रेड पे की, जिसका लेवल रहने वाला है सेवन। यानी ये जो पोस्ट है ये सबसे अपर लेवल की पोस्ट है, क्योंकि SSC CGL की जो वैकेंसियां हैं वो लेवल फोर से शुरू होकर लेवल सेवन तक जाती हैं। तो लेवल सेवन जो है वो बहुत ही अच्छी पोस्ट है, यानी असिस्टेंट Officer की आपको पोस्ट मिलने वाली है लेवल सेवन पर, जिसका बेसिक पेमेंट आपका होगा चवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ, यानी आपकी फ़र्स्ट मंथ सैलरी आएगी चवालीस हज़ार नौ सौ, तकरीबन हो गई है पैंतालीस हज़ार रुपये। और आपके प्रमोशन को देखते हुए हर साल ये इंक्रीज होगी और ये पहुँच जाएगी कहाँ तक, एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ पर। उसी के साथ अगर इसका पे स्केल मैं आपको बताऊं तो ये होगा तिरानवे सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये। पे बैंड होगा इसका दो। अब हम बात करते हैं कि इसमें आपको अलाउंसेस क्या-क्या मिलने वाले हैं। तो देखिए, आपका जो सबसे मेन होता है वो आपका बेसिक पेमेंट होता है, इसी के इर्द गिर्द आपके सारे कंपोनेंट होते हैं। चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये आपका बेसिक पेमेंट होगा, जिसमें आपको डीए मिलेगा। डीए मतलब डियरेंस अलाउंसेज यानी महंगाई भत्ता, जो आपको मिलेगा आपकी सैलरी का बिल्कुल आधा, यानी बाईस हज़ार चार सौ पचास रुपये। इसी के साथ आपको मिलेगा HRA यानी हाउस रेंट अलाउंसेज। इसमें आपको गवर्नमेंट की तरफ से क्वार्टर दिए जाएंगे। अगर आप उन क्वार्टर में नहीं रहना चाहते हैं, अलग से आपने कहीं रूम लिया हुआ है या कोई घर है आपका, तो उसके लिए गवर्नमेंट आपको पे करेगी हाउस रेंट के रूप में तेरह हज़ार चार सौ सत्तर रुपये पर मंथ। TA आपको मिलेगा इसमें छत्तीस सौ रुपये यानी तीन हज़ार छः सौ रुपये का। डीए ऑन TA होगा इसमें आपको अट्ठारह सौ रुपये का, यानी आपकी बेसिक सैलरी हो जाएगी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये। उसी के साथ ये सभी अलाउंसेज ऐड हो जाएंगे तो ये टोटल आपकी हो जाएगी ग्रॉस सैलरी कितनी, छियासी हज़ार दो सौ बीस रुपये। ये होगी आपकी total gross salary. Net salary अभी नहीं डिफाइन होगी क्योंकि ग्रॉस सैलरी में से अभी आपका डिटेक्शन कटेगा। डिटेक्शन जो आपकी सैलरी में से अमाउंट कटेगा और जब आप रिटायर होंगे तो उस टाइम पे एक बहुत ही बड़ा अमाउंट आपको मिलेगा। एनपीएस यानी न्यू पेंशन स्कीम आपका अकाउंट होगा, उसमें ये पैसे होंगे। इसमें आपका कटेगा छः हज़ार सात सौ पैंतीस रुपये। सी जी ई जी I S ये एक सौ बीस रुपये का आपको प्रीमियम मनी देना पड़ेगा। ये हॉस्पिटल फैसिलिटी है, जिस तरह आर्मी के लोगों को मेडिकल फैसिलिटी मिलती है उसी तरह आपको हर महीने ये पैसे आपके कटेंगे और उसमें आपको हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ मिला करेंगी। टोटल आपका डिटेक्शन बनता है छः हज़ार आठ सौ पचपन रुपये का। ये छः हज़ार आठ सौ पचपन रुपये आपकी ग्रोस सैलरी से माइनस होंगे, तब आएगी आपकी इन हैंड नेट सैलरी, जिसका रहेगा आपको इंतज़ार। और Assistant Officer SSC CGL की पोस्ट के लिए आपकी जो नेट सैलरी होगी वो होगी उन्यासी हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये, यानी तकरीबन अस्सी हज़ार रुपये पर मंथ आपकी Assistant Officer SSC CGL के लिए आपकी सैलरी रहने वाली है। तो सैलरी बहुत शानदार अमाउंट में है, साथ के साथ आपका जो जॉब प्रोफाइल है वो भी अच्छा होगा। आपका टाइमिंग रहने वाला है दस बजे से लेकर शाम के छः बजे तक, ये आपका जॉब टाइम रहने वाला है। तो आपका टाइमिंग भी इसमें बहुत शानदार है। और अगर मैं क्वालिफिकेशन की बात करूं तो सभी ग्रेजुएट स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में जो फाइनल ईयर अपेयरिंग स्टूडेंट हैं वो भी इसमें अपेयर कर सकते हैं। तो उम्मीद है SSC CGL वालों को, जिन्होंने भी इस फॉर्म के नोटिफिकेशन पढ़ लिए हैं, जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी को एक उम्मीद आई है कि SSC CGL ने बहुत ही शानदार सत्रह हज़ार सात सौ सत्ताईस पोस्ट पर वैकेंसी निकाली है। तो अब सभी लोग मेहनत में जुट जाइए, डबल ट्रिपल अपनी पढ़ाई कर दीजिए, क्योंकि यही वो पोस्ट है जो आपको पानी है। आप सभी के लिए मेरी बेस्ट विशेज़ है। Thank you so much. और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अगर वीडियो पसंद आया है तो अपने सभी एसएससी एस्पिरेंट को ये वीडियो शेयर करें। Thank you so much.